all 31 NITs की CSE का क्या closing rank है और overall उस college का क्या closing rank रहा है इस वीडियों हम वो डिसकस करने वाले है home state का क्या closing rank रहा है other state का category wise general OBC EWS ठीक है सब कुछ इस वीडियों हम डिसकस करेंगे साथ-साथ उसका क्या average package है वो भी आपको बता रहा होंगे सब्सक्राइब को कि आपको समय जाना है नहीं जाना वर्थ है यानि जितना input हम देर उतना output हमें मिल रहा है ठीक है जनरल केंडिडेट के लिए जो closing rank था वह 4080 home state और other state के लिए जो CAC का closing rank था वह 996 था EWS के लिए 486 था और other state के EWS के लिए 176 मतलब EWS rank की बात हो रही है ठीक है EWS का जो rank था उसकी बात हो रही है OBC के लिए जो closing rank था CAC category का 1546 था और other state के लिए वह 367 OBC rank था ठीक है इसी तरह अगर पूरे college का closing rank के हम बात करें था 37,000 तक आपको NIT तरिचे मिल रही होगी अगर आप state से हो home state से हो और अगर अगर आप other state से हो तो 25,000 तक मिल रहागा 25,000 मतलब हम बोल सकते हैं कही नहीं 97.3 percentile तक आपको यह college मिल जाएगा अगर आपको सिर्फ entry चाहिए उसके बाद हम बात करते हैं second NIT वारगल हमने college की जो numbering है वो NIRF ranking के basis पर नहीं करी है ठीक है NIT वारगल का जो home state है उसको general category में 99-96 CAC यहां तक मिल रहा था और अगर आप यह चाहते हो कि आपको सिर्फ NIT वारंगल में entry मिल जाए तो general category को 26,725 rank लाना पड़ेगा मतलब वही 97.4 97.3 या 97.5 percentile के आपको लाना पड़ेगा ठेक बाकि आप देख सकते हैं आपे detail में और average package भी हमने आप बता दिया आपको ठीक है अगर हम बात करें तो यह सेम है for home state जो closing rank है मतलब कि अगर आप general category से हो तो home state closing rank 50,741 जाता है ठीक है और अगर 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 अधर state की हो तो closing rank 40,391 जाते हैं मतलब 96.2 percentile.3 percentile तक जा रहा होगा ठीक है आप यहां पर पूरा देख सकते हो और average package हमने आपको बता दिया उसकी बाद हम बात करते हैं चौते नमर पर हमारा 90 राओर के ला जो की उडिशा में है तो इसका home state के अगर हम बात करें तो अगर आपको इस college में सिर्फ entry चाहिए तो 55,000 अगर आपका rank है तो आप college में जा सकते हो और other state से इस college में एंट्री चाहिए तो आपको एंट्री मिल जाएगी अगर आपको college में CSE चाहिए तो आपको 99.6 percentile की उपर लाना पड़ेगा इस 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 आपको और आपको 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 एंट्री चाहिए तो बड़ी आश जग है उसके बाद यार अधर श्टेट के लिए वें 27,000 कुछ है और होम स्टेट के लोगे लिए 46,000 अटि अलाबाद जो की यूपी में तो कुछ-कुछ स्टेट यूपी हो गया आपका अलाबाद मतल्य और आपका नटी पतना हो गया और विए जहां पर हो इसा है कि आप देख रहे होगा की आपको युपी वालों को उल इस कॉलेज में इस सिर्फ अगर आपको एंट्री चाहिए तो होम स्टेट को 32,000 कुछ मतलब 33,000 तक एंट्री मिल जाएगी और अधर स्टेट को 31.5 तक एंट्री मिल जाएगी ठीक है एडिवाइड दुर्गापुर पर पर आते हैं इसका भी होम स्टेट कुछ खास नहीं है मतलब बहुता कोटा नहीं मिल रहा है इसमें ठीक है तो होम स्टेट जो है वह आपका सिसी में एंट्री के लिए 11,000 मतलब नियर अबाउट 98.9 पर संटाल तक आपको मिल जाएगा अधर स्टेट को 8689 मतलब की 99.23 पर संटाल तक आपको लाना पड़ेगा इस कॉलेज में सिस लेनी के लिए ठीक है सिर्फ एंट्री निटी दुर्गापूर में तो 48,000 अधर स्टेट 40 अगें मतलब देख रहे हो कि यहां पर अधर स्टेट उसका कम में हो जा रहा है होम स्टेट को जादा रंक लग रहा है ठीक है यह हमने राउंड 6 तक की बात करिए हमने CACB round 1 और CAC का 10,000 और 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 वोर्ल कॉरिज का लोजिंग रहे है फिटी सिक्स ताओजन ठीक है और होम स्टेट का लोजिंग रहे है नाइन थी सेवन थाओजन मतलब लगबग एक लाग तक चला गया जनरल का एन अधी जैपूर की बात करते है नाधी जैपूर का जो CAC का लोजिंग अधर स्टेट के लिए साड़े चारह जा रहा लगबग और क्लोजिंग राइंग जैपूर का वो लगबग 39,000 है ठीक है और जनरल कंडिए ठीक है अधी मनीपूर के अगर हम बात करें तो 24,000 तक आपको CAC मिल जाएगा अगर आप अधर स्टेट से हो मतलब की 97.7 परसेंट अधर प्लार तो आपको CAC मिल रहा होगा अधी मनीपूर में ठीक है और अधर स्टेट से अगर आपो और अपको सिर्फ इसमें एंटरेश तो 53,000 क्या सब रहें क्लाना पड़ेगा और हूम स्टेट इसमें बहुत बगड़ा है वो मिश्टेट वालों का अगर दूलाग तक अधर रहें तो भी आपको स्कॉलिज में प्लाइब अब आता है निट कुरुक शेटर का वन व तो मोस्त अंडरेटर कॉलेटर का अधर अधर इसमें प्लाइब काफी से है तो यह आर चीए सी में चाहिए तो अधीस 4254 पर अधर स्टेट लाना पड़ेगा ओलिज में है अब आते हैं हमारे कॉलेज के बारे में अधी जम्षेदपुर का जाता है इवें जो लोर व्रांचेज है जो की कोर व्रांचेज है उनका अधरेज पैकेज 10-11-12 लाग जाता है तो चोड़ी तो 25-26 लाक ऐसे तो अब समझ लो ठीक है अब अब आप करें तो इसका अगर है तो आप अधरे जम्षेदपुर में से से मल रहा होगा अधर इस्टेट हो मिस्टेट को 99 परसेंटल तक मिलेगा ठीक है एंधरे जम्षेदपुर में एंटरी चाहिए तो एक लिस्ट 43-45,000 तक रैंक होना चाहिए अगर आप अधर इस्टेट से हो और होंग सेट से हो तो आपको हर कालेकर में देटा मिलेगा है वह इक चाहिए वह कंके लिए है तो वीज्ट कोन देखो औरर में अच्छाल्य हों एप्टियोATA मिलिगा है तो में यह कि पोर खौमप्लित देखो और अछय अलेगा उन्स कान दूपनूर गोडित अट्र मशार और पोली में प्रें तो एनिटी सिल्चर जो है उसका सपोर्ट काफी अच्छा है मात्य बाखी चीज़ वे चाह तो चेज़ श्पोर्ट काफी है ठीक है काफी बड़ा campus है बहुत सारे वहां पर आपको लेक्स बगारा मिल जाएंगे तो काफी सुंदर campus है इसके बाद स्टार्ट करते हैं तो अगर अगर अधर स्टेट का CSE की बाग करें 10,000 अधर लगभू की 11,000 तक आपको इसकी CSE मिल रही होगी और क्लोजिंग इसका लगभग 46,000 तक जाता है अधर स्टेट के लिए बाकी चीज़ आप अनाटी अगरतला अनाटी अगरतला का जो क्लोजिंग रैंक है इस 19,344 बतलब लगभग 20,000 98.2 परसेंटाल तक आपको यह कॉलेज मिल सकता है ठीक है और क्लोजिंग जोसका है और अधर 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 इस देट इस 57,305 बाकी तो एक सब्सक्राइब तो यह यह तक हमने आपको 19,90 पार इन बता रख रहा हुआ है तो इस वीडियो के यह पे एंट करते हैं तेक तांक यू सो मुठ बचल्टिंग वीडियो को चैनल को स्ब्स्राइब कर दो और वीडियो का लाइक क